गुड मॉर्निंग तुसी प्रो पंजाब टीवी देख रहे हो, मैं हाथ वाडेना लवप्रीद बंगर, कातिल कोरोना लगातार अपना कहर बरपा रहा है, अते हुन इस कोरोना दी एंट्री चंडिगर दी बुड़ैल जेल दिविच भी हो गई है, जी हाँ इस वड़े दी व एक आल दसी जा रही है, कि जो भी जेल दा स्टाफ है, जेल दे जिनने भी अधिकारी ने, उना दे भी जो ने टेस्ट कराए जानगे, ताइस वड़े दी वड़ी खबर तुन दास रहे हैं, कि चंडिगर दी बुड़ैल जेल दे विच दो दर्जन दे करीब कह दी, जो ने ओ कोरोना पॉजिटिव पाए गए ने, जिनननु हस्पिताल दे विच पर्ती करवाया है गया है, जो भी जेल दा स्टाफ है, जेल दे अधिकारी ने, उना दे भी कोरोना टेस्ट जो ने, ओ करवाये जानगे, ताइस दी है कि लगातार जो कोरोना है, ओ अपना कहर बरपां पंचकुला दे विच पंचसो बवंजा नमे मामले सामने आये ने, एकले चंडिगर दे विच कल आठ मौता हुई याने, कौल मरीज़ा दी गिंती चंडिगर दे विच 6600 बविंजा होगी याने, तो नो दास दी है कि लगातार कोरोना दे मामले वाद दे जा रहे ने, लोक चाल मार देंदा है, पंचकुला दे रेंड वड़ा ये शक्सी, तथ उसी देख सकते हो कि कि इस तरीक के दिनाल कोरोना लगातार कहर बर पांदा जा रहे है, पर शासन दे वलो तमाम जो रूल्स एंड रेगुलेशन ने, तमाम हिदाइता जारियां कि तिया जारियां ने, लॉक्डाउन दा, जो है, समा नाइट गर्स्यू दा, समा बदा आ दिता गया, उन पंच वजे चंडिगर दे वेच पंजाब दी तरह दुकाना बंद हो रही हैं, पर इस दे बावजूद भी जो है, कोरोना दा ग्राफ है, उन लगातार वदा जा रहे है, कटन दा नाम नह कर रहे हैं, ता एही कारण है, लगातार आंकडे बाद दे जा रहे हैं, चंडिगर दे विच वी जेल जबंद के दी, यहां तक भी कोरोना पहुंच गया है, जेकर अज यही ही हलात रहे, ता कोरोना बेकाबू हुंदा जाएगा, सानू सार्यान नू सक्त होन दी लोड है, म लातां दा, जाइजा लेंड गे, जिनने भी तमाम सीनियर अगू ने, अधिकारी ने, इस मीटियंग दे विच मौजूद रहेंगे, परदार मंत्री नरेंदर मोधी दे वलोवी मीटिंग किती जाएगी, कि कोरोना दे इस वक्त देश दे विच हलात की बड़े होई ने, त पिशले चौवी के इंटेंदे विच देश तेन लख च्यासी हजार चारसो बविंजा नमे मामले समने आये ने, अते तेन हजार चारसो तो वद लोकां दी कोरोना दे कारण मौथ हो गई है, ए आंकड़ा बेहत डरान वाला है, जिस तरीके दिन आल कोरोना लगातार बड़ जा रहे है, ओ दिन भी दूर नहीं, जदो एक दिन दे विच चार लग कोरोना दे नमे मामले जो ने, ओ समने आणगे, इस साथा सारे हमदा फर्स बंद है कि असी इस कोरोना नो फैलन तो रोकिये, जो सरकार गाइडलाइन दे रही हैं ने, उना दी पालना करिये, क्योंकि तस्वीरा आसी सारे देख रहे हैं, किस तरीके दिन आल देश दा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, ओ चर्मर आ गया है, ओक्सीजन दी कमी है, मेडिसिन दी कमी है, वैक्सीन दी कमी है, लोगका नो बैड नहीं मिल गए, हस्पताल जानना लो चंगा है कि तुसी एक मास पैनो 10 रुपे दा सैनिटाइजर दा इस्तमाल करो, साबन आल हत बार बार तो, एतो अडेले भी जरूरी है, तुसी अपने सुरख्या दा कारी रहे हो, अपने परिवार दी, अपने नाल जो तो लोग ने उना दी भी सुरख्या कर रहे हो, तो यहें बहर जरूरी है कि कोव